Hello everyone and once again welcome to WS Cube Tech YouTube channel, मैं हूँ मरतस्कीर और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कुछ realistic problems की, जिस वक्त आप Google Ads को इस्तमाल कर रहे होते हैं, उस वक्त बहुत सारी problems आती हैं, और उनी मैंसे एक problem को आज हम लोग discuss करेंगे, और आगे आने वाली videos में भी मैं कोशिश करू जिमते हैं कि यह कम जल्दी हो जाए Google Ads में, उस टाइप पी जो realistic problems होती हैं, उनको भी हम लोग कुछ videos में cover करेंगे, ताकि बहुत सी practical implementations में आपको कोई problem ना हो, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, कई बार ऐसा होता है कि आपने suppose कि आपने एक campaign बनाया, और वो campaign बहुत अच्छी तरीके से perform कर रहा है, राइट, बट आप चाहते हो कि same campaign, यानि कि उस campaign के अंदर जो ad groups है, जो ad है, ये सारी चीज़े ना change हो, और same campaign को हम एक दूसरी location के लिए run कर दें, क्योंकि एक campaign के अंदर तो demographics की setting है, यानि targeting की settings है, location की settings है, budget, bidding, बहुत सारी चीज़े होती है, ये campaign के अंदर, तो आप चाहते हो, वो सारी चीज़े same रहें, बट केवल एक point change हो, कि जो location targeting हम लोगों ने की थी, suppose करते है, एक campaign में हमने पूरे all over India level की targeting की थी, अब हम चाहते हैं, कि एक दूसरा campaign बनाए हम, जिसमें हम किसी दूसरी country की targeting करते हैं, किसी time taking, बड़ा time लग जाएगा, सारी settings को आपको वापस लिखना पड़ेगा, ठीके, ऐसे में आपके चाहते हैं, कि simple copy paste हो जाएं चीज़े हैं, एक पूरा campaign replicate हो जाएं, एक दूसरे campaign के form में, और वहाँ पर जो हमें location की change करना है, वो एक हम change कर दें, बाकि हमारा काम हो जाएं, इन options में आपको किस तरीके से काम करना है, या दूसरी अगर हम बात करें, campaign के तो campaign level की बात होगी, यही चीज़ पॉसिबल हो सकती है, आपके ad group level पर, आपके ad level पर और आपके keywords के level पर, यह campaign के keywords आपको लगता है, ठीक चल रहे हैं, आप चाहते हैं, कि हम उन keywords को कहीं दूसर जिगा भी use कर पाएं, तो क्या हमारे पास copy-paste का option है, और अगर है, तो किस तरीके से करते हैं, चलिए सीधे चलते हैं, हम लोग laptop screen की और, और वहीं पर हम देखते हैं, किस तरीके से हम यह copy-paste की setting कर सकते हैं, तो guys, एक बार हम लोग इसको campaign level पर देखते हैं, बाकी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो जाला time ना लेते हुए, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, तो जैसे कुछ हम लोग ले लेते हैं, यह हमारा एक live campaign है, यह हम कहें, जो enabled campaign है, इसको देखते हैं, इसको हम लोगों ने select किया, क्या करना है, आपको simply control-C, यानि copy, ठीक है, और इसको हम कहां paste करेंगे, generally campaigns हम ad groups के अंदर, या ads के अंदर तो नहीं paste कर सकते हैं, इन्हें हमें यहीं पर paste करना होगा, so इसको हम लोग करते हैं control, और वापस करते हैं V, so अब आप देख रहे हैं, यहाँ पर इसको paste करने के option आ रहे है, paste क्या है, कि pause new campaign after pasting, यानि जो campaign आपने copy paste किया है, उसको आपको जैसे ही paste हो, वैसे ही pause रखना है, आपको actively करना है, start and end dates आप चाहें तो fix कर सकते हैं, तो यह भी option आपके पास है, बाकि अगर मैं बात करूँ तो यह जो copy paste है, campaign की, यह सारे levels पर नहीं होती है, ठीक है, जैसे जो normal, अगर हम बात करें, admin level पर या master level आप यह काम कर सकते हैं, ठीक है, चलिए एक बार इसको करते हैं, हम लोग paste और देखते हैं, यहाँ पर किस तरीके से हमें यह show होता है, तो इसको कर रहे हैं, और कई बार ऐसा भी होता है, यहाँ पर आपको error दिख जाएगी, ठीक है, कुछ हो सकता है, कभी-कभी paste करने में क problem होती है, तो यह campaign यहाँ पर live way में नहीं दिखेगा, बाकी सारी चीज़े ठीक रहेंगे, तो आप देख रहे हैं, आप पर जो search campaign हम लोगों ने लिया था, search 21, इसका यह fourth version copy हो गया है, बाकी भी copy किये गये हैं, इससे पहले हैं, बट यहाँ पर fourth version इसका copy हो गया है, ठीक है तो यहाँ पर आपको numbers के हिसाब से दिख जाएगा, आप चाहें तो आप इसके नाम change कर सकते हैं, जैसे version, अभी तो मैं समझा रहा हूँ आपको तो इसका नाम रख देता हूं, version, तो इस तरीके से आप चाहें तो ads को भी आप कर सकते हैं, तो चलिए ads को करने की कोशिश करत हम लोगों ने copy और इसे भी हमें यहीं पर paste करना है, fine, we cannot paste it here, क्योंकि हमें किसी campaign में जाके इसको paste करना पड़ेगा, तो आजाते हैं इसी version 4 वाले campaign के अंदर, और अब हम इसके ad group level पर आगए, अब आप हम इसको paste कर सकते हैं, तो आप देख रहे है, add group के लिए भी आपको same option मिल रहा है, इसको हम paste कर सकते हैं, ठीक है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने अभी यहाँ पर कोई option नहीं select किया, इसलिए इस तरीके से आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, तो इस तरीके से actually हम paste कर सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं, और अपने time को save कर सकते हैं, यहाँ छोटे मोटे tips के थूप, so see you in the next video, till then, a very good bye.